हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप लोग। यहाँ पर फाइनली मैं क्लास टेंथ वालों के लिए त्रैमासिक परीक्षा का पेपर लेके आ चुका हूँ बच्चों। आपका संस्कृत का पेपर है बच्चों, और यहाँ पर सेट बी यहाँ पर हम एनालाइज करने वाले बच्चों, ठीक है। 2022-23 का पेपर है, यहाँ पर बता देता हूँ मैं इसमें किस तरीके से आपका पेपर आया था बच्चों, किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए थे, सारे हम इसमें देखने वाले बच्चों, सारे इंपॉर्टेंट पे भी हम नज़र डालने वाले बच्चों, ठीक है। तो जो बच्चे बिल्कुल नए आए चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ पर देख लीजिए पहला क्वेश्चन, यहाँ पर देख लीजिए उचित विकल्प यहाँ पर आपको चितवा लिखित, तो यानी कि एक एक नंबर का आपका ये रहेगा सही विकल्प, ठीक है। तो छः नंबर का रहेगा, तो इसमें आपको उचित विकल्प यहाँ पर देख के आपको फिलअप करना है, ठीक है। पहला देख लीजिए बालिका पदे विभक्ति, विभक्ति वाले क्वेश्चन आपको ज़रूर पढ़ना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी मैं प्रोवाइड करवा दूंगा आपको, ठीक है। इस वीडियो के बाद मैं इंपॉर्टेंट की सीरीज भी आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पर पुस्तक का विभक्ति यानी कि विभक्तियाँ बहुत पूछ रहे कि देखो नदी नाम पदे विभक्ति, विभक्ति वाला क्वेश्चन आया बच्चों, कस्मात पदे विभक्ति और विद्या माता रक्षति असमान अवयव पदक आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। ये हो गया आपका। इसमें नेक्स्ट देख लेते हैं और क्या है इसमें, ठीक है। इसमें नेक्स्ट और आपका अवयव पूछ रखा है बच्चों, अधोलिखित अवयव पदे पदम अस्ति, ठीक है, कौन सा अवयव ये बताना आपको, ठीक है। नेक्स्ट पेज देख लेते हैं इसका, ठीक है। इसमें देखना आपको, देखो एक वचन बहुवचन से रिलेटिव भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके, यहाँ पर देख लीजिए आप छः नंबर का रहेगा, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए आप, ये देखो गच्छन्तु उच्छन्त पदे वचन अस्ति, कौन सा वचन है ये आपको बताना, ठीक है। यानी कि धातु भी आपको पढ़ना है, ठीक है। धातु में लकार लट लकार ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। फिर उपसर्ग आपको पढ़ना है, ठीक है। उपसर्ग वाले क्वेश्चन भी आपको कंप्लीट करना है, ठीक है। सारा मैं इंपॉर्टेंट आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, वहीं से क्वेश्चन आपके बन जाएंगे, ठीक है बच्चों। मैं सिर्फ इस पेपर को दिखाने का मतलब मेरा यही है कि, कि किस तरीके से पेपर आपका पूछा जाएगा, ठीक है बच्चों। यहाँ पर नीचे देख लेते हैं हम सही जोड़ी, यहाँ पर देख लीजिए सही जोड़ी में संधि बहुत सारी पूछी गई, यानी कि संधि को आपको अच्छे से कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। संधि विच्छेद बहुत सारे पूछे गए, देख लीजिए यहाँ पर, ठीक है। संधि वाले, संधि और समाज आपको पूरे छः नंबर यहाँ पर देने वाले बच्चों, ठीक है। आपको संधि प्लस समास दोनों बहुत ही अच्छे तरीके से आने चाहिए। देख लो सारे संधि समाज के क्वेश्चन है बच्चों, ठीक है, आप देख लीजिएगा सारे इंपॉर्टेंट, और इनमें से आपको कम से कम एक दो क्वेश्चन तो देखने को मिल ही जाएंगे, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट क्या है, एक पदन उत्तर, यहाँ पर देख लीजिए एक पदन में मैं निशान लगाने वाला हूँ। अब कौन से क्वेश्चन आपको करना है, तो पहला क्वेश्चन करना है आपको व्याघ्रम कस्मात् विभेति, ठीक है, ये वाला करना है। वृषभ पुत्र प्रपात, ये वाला कर लेना है, दो ये हो गए आपके, और इसमें से एक ये वाला कर लेना है, ठीक है। अहम कस्मे जीवन काम्य, ठीक है, तीनों क्वेश्चन आपको कर लेने हैं, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट में क्या है आपका, ठीक है, नेक्स्ट पेज देख लेते हैं इसका, ठीक है। यहाँ पर शुद्ध वाक्याना समक्ष आम और अशुद्ध वाक्य के समक्ष आपको न यहाँ पर लिखना है, शुद्ध अशुद्ध वाक्य आ गए, ये आप देख लीजिएगा, ठीक है। आप क्वेश्चन आंसर पर नज़र डाल लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर पर, ठीक है। यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर मैं बताने वाला हूँ आपको, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहाँ पर देख लीजिए, लोके महतो भयात कह मुच्यते, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको ज़रूर आपको पढ़ना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ये क्वेश्चन नंबर सात भी देख लीजिए आप, ठीक है। इसमें आपको क्या पढ़ना है बच्चों, बुद्धिमता केन अपेतु पृथुवृत्ति प्रति चलिता, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये वाला ज़रूर पढ़ना आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ में क्या पढ़ना है आपको, क्वेश्चन नंबर आठ में, क्वेश्चन नंबर आठ में आपको ये वाला पढ़ लेना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नौ में आपको क्या पढ़ना है ये बता देता हूँ मैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नौ में ये वाला पढ़ना है आपको, ठीक है, व्याघ्रम की विचार्थ पलायित, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस देख लीजिए बच्चों, ये क्वेश्चन नंबर दस भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें से आपको करना है बच्चों दोनों क्वेश्चन पढ़ लेने हैं, ठीक है। राम लक्ष्मणों वाला और कवि किमर्थ प्रगत है, ये दोनों क्वेश्चन आपको पढ़ लेने हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लीजिए बच्चों, यहाँ पर आपको प्रश्न निर्माण करना है, कोई दो आपको करना है, तीन दे रखे, कोई दो आपको कर लेना है, ठीक है, कोई दो करना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, क्वेश्चन नंबर बारह में क्या करना है, क कम प्रति कथयति, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये वाला मैंने पढ़ा भी रखी है, इसकी ट्रिक भी मैंने बता रखी है कि किस तरीके से इनको सॉल्व करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है और ये हंड्रेड परसेंट आपके क्वेश्चन आते हैं बच्चों, ठीक है। कल के पेपर में आपको देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्या है आपका, ठीक है, वाच्य परिवर्तन भी मैंने पढ़ा रखा है बच्चों को, वाच्य परिवर्तन भी मैंने बच्चों को पढ़ा रखा है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कोई दो करना आपको, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह में देख लीजिए, यहाँ पर श्लोक आपको याद होने चाहिए बच्चों, कम से कम दो श्लोक आपको याद होने चाहिए, ठीक है बच्चों। और श्लोक ऐसे लिखने हैं जो इस पेपर में नहीं हो, ठीक है, ऐसा नहीं कि आप पेपर के श्लोक लिख दोगे तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो आपको श्लोक कम से कम दो श्लोक याद होने चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह में श्लोक पूछ रखा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह में क्या है, अशुद्ध वाक्य को शुद्ध करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह में आपको रिक्त स्थान देखने को मिल जाएंगे बच्चों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह में देख लीजिए आप, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह में आपको क्रम के हिसाब से इनको जमाना आना चाहिए, ठीक है, क्रम, कथा, क्रम, संयोजन, ठीक है, क्रम के हिसाब से इनको जमाना आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह देख लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह में क्या आपको पद्यांश देखने को मिलेगा बच्चों, क्वेश्चन नंबर अठारह में ये पद्यांश। क्वेश्चन नंबर उन्नीस ये भी आपका पद्यांश हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या बचा आपका, क्वेश्चन नंबर बीस में बता देता हूँ आपको जो बचा हुआ अभी, ठीक है, क्वेश्चन नंबर बीस अपठित पद्यांश, क्वेश्चन नंबर इक्कीस अपठित पद्यांश, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बीस में आपको एप्लीकेशन देखने को मिलेगी, ठीक है। एप्लीकेशन में आपको ये वाली कर लेनी, ठीक है, प्राचार्य वाली, ठीक है। एक ये आपको आनी चाहिए, ये तो कम से कम आनी चाहिए। लास्ट क्वेश्चन क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। इसमें से आपको क्या करना है, लास्ट क्वेश्चन में से महाकवि कालिदास और संस्कृत भाषा महत्तम का तो आपको निबंध याद होना ही चाहिए बच्चों, ठीक है, ये तो होना ही चाहिए आपको, ठीक है। दोनों में से एक तो कम से कम याद होना ही चाहिए, या तो संस्कृत भाषा का या फिर महाकवि कालिदास जी का, ये दोनों में से एक या। और जिन बच्चों को दोनों याद है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है बच्चों। ये हो गया, मैंने पूरा पेपर एनालाइज करवा दिया आपको 2022-23 वाला, ताकि आपको एक आइडिया हो जाए कि इस तरीके से पेपर आएगा, ठीक है। बाकी मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बहुत जल्द प्रोवाइड करवाने वाला हूँ, वो ज़रूर आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। Thank you बच्चों।